घलो फिरंडंस तो वेल्कम बाग तो माई चारल तो आज सीखते हैं एक नहीं ट्रिक बहुत अच्छी ट्रिक है ठीक है मल्टिपलीकेशन की किसी भी नंबर को 11 से मल्टिप्लाय करना आप तो आप इस ट्रिक को यूज कर सकते हैं तो आएए 2-digit multiplication पहले सीखते हैं अगर किसी number को जैसे 11 से करना है 11 into 12 ले लीजिए कोई भी number हो सकता है 95 तक ठीक है 11 into 12 करना है तो हम पहले क्या करेंगे जिस number से करना है जिस number से करना है तो 12 को हमने दिखा यहां वन टू और वन प्लेस टू थ्री इस यूर आंसर अब जैसे एक और एक्जामपल मैं ले लूँ 11 into 34 तो 34 में 3 4 पीच में 7 3 प्लेस 4 7 तो यह आपकी टू डिजिट के लिए होगी बहुत अच्छी ट्रिक है आप इसे 99 तक किसी भी number के लिए कर सकते हैं और वेरिफाय भी कर सकते हैं यह भी एक लिए ज्यादा कॉमें ट्रिक नहीं है कभी कभी काम आ सकती है आपको रइट अब नेक्स ट्रिक हमारे पास आती है अगर है अगर आपके पास आगया 100 101 यह फिर इंफिनिटी तक चले जाओ फिर कोई भी नंबर हो फर एक्जामपल 11 इंटू 134 इसमें आपने सियाद किया रखना है कि अगर जब आप इन दुने नंबर्स को हमने को अलग किया हो 12 को 1 और 2 में डिवाइड अलग कर दिया इसको हमने यूनिट स्प्लेश को हमेशा एक जगा रखना है बाकि जो भी नंबर है अगर यहां 143 आगे 4 लिख आता तो 143 को मै अलग कर दिती और 4 को अलग लिखती यहां 13 आएगा 4 आएगा 17 4 लिखा 7 और 1 4 बान इसका यहां चला गया एक और एक और एक्जाम्पल लें एक और एक और एक्जाम्पल के लिए लिए लिजिए 2 66 आप बताईए क्या करेंगे यह 6 लिखा यह 26 लिखा वरी गूड 26 प्लिस 6 32 यह 6 यह 2 आगया 3 कहां जाएगा 26 की उपर 29 29 26 आप इसे वरिफार कर सकते हैं बहुत वालिट ट्रिक है कहीं भी यूज कर सकते हैं काल्कुलेशन में काम आएगी जाए निट के लिए स्कूल में भी राइट तो आपको यह काम यह आएगी यूज इठ प्रेटिस इठ शोग श्या विड्विड थी इस लिख एट जाएग इड प्ली सुब्स्रीबच्णाट उठ यह यह इंग इड जाएगा 32